नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम अंकुर है और मेरे चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, हाल ही में हमने अपना इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स स्टार्ट किया है, जिसमें मैं अभी तक इंग्लिश स्पीकिंग के पार्ट 19 आपको कवर करा चुका हूँ। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फ्रेंड्स इंग्लिश स्पीकिंग का पार्ट 20। तो फ्रेंड्स, इससे पहले हम अपना वीडियो स्टार्ट करें, कृपया करके मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे जो बेल आइकन दिया हुआ है उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा। और मैं अपना इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर हम स्टार्ट करते हैं part 20, English speaking part 20। Friends, मैंने आपको बताया था कि इंग्लिश में जो वॉवल्स होते हैं वो ए ई आई ओ यू होते हैं और जो कॉन्सोनेंट्स होते हैं वो होते हैं B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y Z. और जो हमारी इंग्लिश लैंग्वेज होती है उसमें टोटल जो वर्ड्स होते हैं वो 26 होते हैं ए से लेके जेड तक, और हम इंग्लिश लैंग्वेज को रोमन स्क्रिप्ट में लिखते हैं। अब हम कुछ और बेसिक चीज़ें जानते हैं फ्रेंड्स इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में। फ्रेंड्स, जो कैपिटल ए होता है उसको हम हिंदी में ए भी बोलते हैं या फिर ए भी बोलते हैं। अब आप इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। ए एन एन, हिंदी में एन हुआ तो इसको हम एक भी बोलेंगे। ए टी एट हुआ, हिंदी में भी ये एट हुआ यानी पर। L A D lad, Hindi में लैड यानी लड़का। R A T rat, Hindi में रैट यानी चूहा। M A N man, Hindi में मैन हुआ यानी मनुष्य। S T A N D stand, Hindi में स्टैंड हुआ फ्रेंड्स यानी खड़े होना। M A D mad, Hindi में मैड यानी पागल। B A N ban, Hindi में बैन यानी मनाही। अब आते हैं फ्रेंड्स आ पे। कैपिटल ए यानी आ, हिंदी में आ पे अ भी बोलेंगे इसे। ऑल, हिंदी में हमने ऑल लिखा फ्रेंड्स यानी सब। Wall, W A double L यानी वॉल हो गया, हिंदी में वॉल लिखा यानी दीवार। एफ ए डबल एल यानी गिरना यानी फॉल। डब्ल्यू ए आर हिंदी में वॉर यानी युद्ध। C A double L call यानी हिंदी में कॉल, उसका मतलब बुलाना। S M A double L Hindi में स्मॉल मतलब छोटा।
ए इज इक्वल टू आ। अब हम फ्रेंड्स ए को हम आ से भी डिनोट करते हैं। एफ ए आर फार यानी हिंदी में फार यानी दूर। A R E R Hindi में आर यानी हैं। एस टी ए आर यानी स्टार, हिंदी में स्टार यानी तारा। अब हम फ्रेंड्स ए को ए भी बोलते हैं। ए को हमने ए आ ए बोला जाएगा। Ware, W A R E ware यानी बर्तन। F A R E fare यानी हिंदी में फेयर यानी किराया। C A R E care यानी हिंदी में केयर यानी परवाह करना। Spare, S P A R E spare Hindi में स्पेयर यानी अतिरिक्त, उसके अलावा। T H E R E Hindi में देयर यानी वहां। S H A R E share यानी हिंदी में शेयर यानी हिस्सा बांटना। अब फ्रेंड्स कैपिटल ए को हम ए भी बोलते हैं, जैसे पी ए वाई पे यानी वेतन, डब्ल्यू ए वाई यानी हिंदी में वे यानी मार्ग, एस टी ए वाई यानी स्टे, हिंदी में स्टे यानी ठहरना, ब्रेन हिंदी में ब्रेन यानी दिमाग, main M A I N main यानी हिंदी में मेन यानी मुख्य। अब फ्रेंड्स कैपिटल ई को हम यानी ए से भी डिनोट कर देते हैं। Net, N E T net, Hindi में नेट यानी जाल। S E double L sell यानी हिंदी में सेल यानी किसी चीज को बेचना। W E double L well, Hindi में वेल यानी कुआं या फिर अच्छा। एल ई जी लेग यानी हिंदी में लेग यानी टांग। W E T wet Hindi में वेट यानी गीला। When, W H E N when यानी हिंदी में व्हेन यानी कब, जब। तो फ्रेंड्स ये था इंग्लिश स्पीकिंग पार्ट ट्वेंटी, जिसमें मैंने आपको कुछ बेसिक प्रोनाउंसिएशन बताए हैं, जैसे हम कैसे हम कैपिटल ए को ए में यूज़ कर सकते हैं, ए में यूज़ कर सकते हैं, ए को हम ओ में यूज़ कर सकते हैं, ए को आ में भी यूज़ कर सकते हैं, ए को ए ए में भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कुछ प्रोनाउंसिएशन है जिसके मैंने आपको एग्जाम्पल विद एग्जाम्पल आपको समझाने का प्रयास किया है कि हम कैसे इन वर्ड्स को अपनी normal day to day life में इंग्लिश लैंग्वेज में कैसे बोलते हैं, किसी चीज़ को कैसे हम उसका संबोधन करते हैं जब हम किसी से कन्वर्सेशन करते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में किसी दूसरे व्यक्ति से। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स कि मेरे इस प्रयास से आपको इन बेसिक वर्डिंग्स और प्रोनाउंसिएशन के बारे में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हुई होगी। तो कृपया करके मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा ताकि मैं आगे जो भी इंग्लिश स्पीकिंग के लेसन्स लेके आऊँ वो इतने सिंपल, इजी, एफिशिएंट वे में हो जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं और जो आपकी बोलने की जो हेजिटेशन आपको जो होती है इंग्लिश बोलने में वो आपकी दूर हो, कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट हो, लैंग्वेज आपकी फ्लुएंट हो जाए ताकि आप अपनी सोसाइटी में या किसी बड़े पर्सपेक्टिव में आप फ्लुएंटली इंग्लिश में कन्वर्सेशन कर पाएँ किसी दूसरे व्यक्ति से जो आपसे बात कर रहा हो। तो फ्रेंड्स, मेरा यही प्रयास है कि आप एक फ्लुएंट स्पीकर बन जाएं इंग्लिश लैंग्वेज में और आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम हो जाए। आपने अपना कीमती समय दिया फ्रेंड्स, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।